परिचय उद्देश्य इस पाट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे हैमी काड़िट, रज्जुकी, कशिरूकी, साइकलोस्टोमेटा, कौन्रीक थीज, आंस्टिक थीज, उभैजर, सरी स्रिप, पक्षी वर्क एवं स्तन्टोमेट, अधारियों के विभन लक्षणों को समझेंगे वर्की करन का इतिहास हैमी का डेटा क्रिमी के समान, समुदरी जीवों का एक छोटा समू है, जिनका संगटन अंग तंदरिस्तर का होता है ये सब तुई पाश्व रूप से समिमित, त्रिकोर की तथा प्रागोही प्राणी हैं, इनका शरीर बेलनकार तथा अग्रिशुंड, कॉलर एवं लंबे वक्ष में विभाजित होता है इनका परी संचरण तंत्र खुले प्रकार का होता है, श्वसन कलों द्वारा होता है, शुंड ग्रंथी इनके उच्सरजी अंग हैं, इनमे नर एवं मादा अलग-अलग होते हैं, निशेचन पाहे होता है, परिवर्थन अप्रत्यक्ष होता है उधारण, बैले नौक लोसस एवं सेको ग्लोसस संग रज्जुकी यानी कादेटा से संबंदेत प्राणियों की पहचान, प्रिष्ठ रज्जु, प्रिष्ठ खोकली, तंत्र का रज्जु और युगमित ग्रस्नी कलों छितरों की उपस्तिती द्वारा की जाती है ये दूई पाश्वता सम्मेती त्री कोर की तथा प्रागोही प्राणी हैं इनमें अंग तंत्र इस्तर का संगठन पाया जाता है इनमें एक गुदा पश्च पुच तथा बंद परिसंचरन तंत्र होता है संग कारडेटा को तीन उपसंगों में विभाजित किया गया है उपसंग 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 उपसंगों में प्रिष्ट रज्जू केवल लार्वा की पूँच में पाय जाती है उधारन एस्कीटिया, सालपा, डोलियोलम सिफेलो का डेटा में ये सिर से पुच शित्र तक फैली रहती है और जीवन के अंध तक बनी रहती है उधारन ब्रेंकी उस्टोमा यानि एमफी ओक्सस या लेसलेट कशेरूकी कशेरूकी के सदस्यों में भुरूणिय आवस्था के दौरान प्रिष्ट रज्जू पाही जाती है व्यस्क आवस्था में प्रिष्ट रज्जू उपास्थिल अथ्वा अस्थिल मेरुदंड में परिवर्तित हो जाती है इस प्रकार सभी कशेरूकी रज्जूकी होते हैं लेकिन सभी रज्जूकी कशेरूकी नहीं होते हैं कशेरूकी में दो, तीन या चार प्रकोष्ट वाला पीशिय अधर हिर्दय होता है व्रिक उत्सर्जन एवं जल संतलन का कारे करते हैं तथा युकमिद उपांग होते हैं जो पंख या पाध हो सकते हैं उधारन मकडी, माईट, कीट, क्रिमी, मचली, उभैचर, सरी सिर्प, पक्षी एवं स्तन्धारी साइक्लोस्टोमेटा वर्ग साइक्लोस्टोमेटा के सभी प्राणे कुछ मचलीयों के बाहे परजीवी होते हैं इनका शरीर लंबा होता है जिनमें श्वसन के लिए 6-15 जोड़ी कुलोमचिद्र होते हैं सलाइक्लोस्टोम में बिना जबणों का चूशा केवं वृत्ताकार मुख होता है इनके शरीर में शल्क तथा युगमित पंखों का अभाव होता है कपाल तथा मेरुदंड उपास्थिल होती है परी संचरंड तंत्र बंद प्रकार का होता है साईक्लोस्टोम समुद्री होते हैं किन्तु अंडे देने के लिए अलवणिये जल में प्रवास करते हैं अंडे देने के कुछ दिन के बाद वे मर जाते हैं इसके लार्वा कायंतरन के बाद समुद्र में लाड़ जाते हैं उधारण पेट्रो माईजॉन यानि लैम्प्रे तथा मिक्सीन यानि हैक फिश. कौन्री किथीच कौन्री किथीच धारा रेखिये शरीर वाले समुदरी प्राणी हैं और इनका अंतहक गंकाल उपास्थिल है. ये असमतापी प्राणी हैं अर्थात इन में अपने शरीर का तापमान नियंतरित करने की इक्षमता की कमी होती है. प्रिष्ट रज्जू चरस्थाई होती है, मुख अधर पर इस्थित होता है, दाद रुपांतरित पठाव शल्क होते हैं, जो पीजे की ओर मुड़े होते हैं. इनके जबडे बहुत शक्तिशाली होते हैं, ये प्राणी परभक्षी होते हैं. क्लॉम चिद्र अलग-अलग होते हैं, तथा प्रच्छत या क्लॉम आच्छादन से धके नहीं होते हैं. त्वचा कठोर, सुक्षम पट्टाभ, शल्क युग्द होती है. वायो कोश की अलगतार तैड़ते रहते हैं. हिरदय दो प्रकोष्ट, एक अलिंद तथा एक निलयवाला होता है. इनमें से कुछ में विद्द अंग यानी टारपीडो होते हैं, और कुछ में विश्दंत यानी ट्राइगोन होते हैं. नर तथा मादा अलग-अलग होते हैं. नर में शरो हैं. उधारण, स्कोलियोडोन यानी कुट्ता मचली, क्रिस्टिस यानी आरा मचली, कारकेरोडोन यानी विशाल सफेद शार्क और ट्राइगोन यानी दंजरे. आस्टीक थीच आस्टीक थीच वर्ग की मचलियां लवणियें तथा अलवणियें दोनों प्रकार के जल में पाई जाती हैं. इनका अंता कंकाल, अस्थिल, शरीर, धारा रेकित, मुख अधिकांश्ता, अंतस्त होता है. ये सभी असमतापी प्राणी होते हैं. इनमें चार जोड़ी कलोम होते हैं, जो दोनों और प्रच्छे से ढखे रहते हैं. तो अचा साइकलोईट यानि तीनोयट शल्क से ढखी रहती है. इनमें वायुकोश उपस्दित होता है, जो उत्पलावर में सहायक है. हिर्दय दो प्रकोश्ट वाला यानि एक अलिंद और एक निलै वाला होता है. निशेचन प्राया बाहे होता है. नर तथा मादा अलग-अलग होते हैं, ये अधिकांश्ता अंटच होते हैं और परिवर्धन प्रतक्ष्य होता है. उधारण समुद्री एक्सोसितम यानि उडनमचली, हिपोकैंपस यानि समुद्री घोडा, अलवणियें, लेवियो यानि रोहू, कादला यानि कतला, क्लेरियस यानि मांगोर, अक्वोरियम, बेटा यानि फाइटिंग फिश, पैट्रोफाइलम यानि अंजल फिश, उभैचर यानि एमफीबिया, उभैचर जल तथा इस्थल दोनों में रह सकते हैं, इन में अधिकांश में दो जोड़ी पैर होते हैं, शरीर सिर तथा धड़ में विभाजित होता है, कुछ में पूँच उपस्तित होती है, उभैचर की तौचा नम और शल्क रहीत होती है, ये असमतापी प्राणी हैं, इन में नेत्र पलक वाले होते हैं, कण की जखा कण पठल पाये जाता है, आहार नाल, मोतराशय तथा जननपत्थ एक कोष्ट में खुलते हैं, जिसे अवसकर कहते हैं, जो बाहर खुलता है, नवोदित उभैचर मचली की तरह क्रूम दोरा सांस लेते हैं, वैसक उभैचर फेपडे तथा तथा तवचा से सांस लेते हैं, फिरते तीन प्रकोष्ट, दो अलिंद तथा एक निलैवाला होता है, नर तथा मादा अलग-अलग होते हैं, निशेचन पाहे होता है, ये अंडज होते हैं, तथा विकास प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष होता है, उधारण बूफो यानि टूड, राना यानि मेडक, हायला यानि विरिक्ष मेडक, सलेमेंड्रा यानि सलेमेंड्रा, एक्विती ओफिस यानि पाद रहित उभैचर सरीश्रिप यानि रेप्टिडिया सरीश्रिप नाम प्राणियों के रहिंगने या सरकनी के द्वारा गमन करने के कारण है सरीश्रिप विविने चालों में कदी कर सकते हैं ये गर्म, शुष्क रेगिस्तान तथा गर्म, नम उश्ण कठी बंधिये वर्शावनों में रहते हैं ये सब अधिकांशता इस्थलिये प्राणी हैं और जिनका शरीर शुष्क एवं श्रंगित तौचा बाहे तौचिये शल्क या प्राशल्क से धका रहता है सरीश्रिप असमतापी प्राणे होते हैं साप तथा छिपकली अपनी शल्क को तौचिये केंजल के रूप में छोड़ते हैं सरीश्रिप में बाहे कण छिद्र नहीं पाय जाते हैं कण पठल बाहे कान का प्रतिनिधिद्व करता है दो जोड़ी पाद उपस्तित हो सकते हैं हिर्दय प्राया तीन प्रगोष्ट का होता है लेकिन मगरमच में चार प्रगोष्ट का होता है लिंक अलग-अलग होते हैं निशेचन आंतरिक होता है ये सब अंडच होते हैं और परिवर्धन प्रतक्ष होता है उधारण एवीज यानि पक्षी लगबग 9000 प्रकार के पक्षी हैं पक्षी वे कशेरुकी होते हैं जिनमें पंक पाए जाते हैं तथा वे पिच्छ से ढगे रहते हैं ये समतापी होते हैं पक्षी का कंकाल भार में बहुत हलका होता है इससे उड़ने में असमर्त शितर मुर्ग पक्षीयों को छोड़कर उन्हें उड़ने में साहिता मिलती है ये सब अधिकांश्ता इस्थलिये प्राने हैं और जिनका शरीर शुष्क एवं शृंगित तवचा बाहे तवची शल्क या प्रशल्क से ढगा रहता है तवचा शुष्क होती है पुच के अधार परिस्थित तेल ग्रंती को छोड़कर कोई और तवचा ग्रंती नहीं पाय जाती है अंता कंकाल पूरी तरह से अस्थिल होता है और लंबी अस्थियां खोकली तथा वायकोश वाली होती हैं अगरपाद रुपांतरितों कर पंक बनाते हैं पश्चपाद में समानिता शल्क होते हैं और चलने तैडने तथा पेड़ों की शाखाओं को पकड़ने के लिए रुपांतरित होते हैं पक्षियों के पाजन पत में अतरिक्त प्रकोष्ठ क्रॉप तथा पीश्णी होती हैं, फिरदय पूर्ण चार प्रकोष्ठ का बना होता है श्वसन फेप्रों के द्वारा होता है, पायुकोष फेप्रों से जुड़कर साहयक श्वसन अंग बनाते हैं लिंग अलग-अलग होते हैं, निशेचन आंतरिक होता है, ये अंडच होते हैं और परिवर्थन प्रतक्ष होता है पक्षी कठोर कवच वाले अंड़े देते हैं, जिन्हें वे अपने घुसले में सेते हैं उधारण, काफ्स यानि कववा, कोलुम्बा यानि कपोत, सिटिकुला यानि तोता, स्टियो यानि ओस्टिच, पैवो यानि मोर, एटिनोडाइटीस यानि पैग्विन, और निउफ्रों यानि गिध्ध स्तंधारी यानि मेमेलिया इनमें दूद उत्पन करने वाली स्तंग्रंथी होती है, जिससे बच्चे पोशन प्राप्त करते हैं ये समतापी होते हैं, अर्थात, गर्म रुधिर वाले होते हैं इनमें दूजोड़ी पात पाये जाते हैं, जो चलने, तौड़ने, विरिक्षपर, चढ़ने, बिल में रहने, उड़ने या तेड़ने के लिए अनुकुलित होते हैं स्तंधारियों की तोचा विशिष्ट होती है, इस पर रुम पाये जाते हैं रुम प्राणियों को गर्म रखते हैं, माना विस्तंधारी है, लेकिन जन्तों में हमारी अपिक्षा अधिक रुम होते हैं पाहे कण या कण पलब पाये जाते हैं जबडे में विभिन प्रकार के दाथ पाये जाते हैं फिरदे चार प्रकोष्ट काब होता है, श्रसन फेप्रों द्वारा होता है, लिंग अलग-अलग होते हैं और निशेचन आंतरिक होता है कुछ को छोड़कर ये सभी जरायूज होते हैं और परिवर्धन प्रतेक्ष्य होता है उधारण सामान डॉल्फिन, बैले निप्टेरा यानी ब्लू वेहल, पैंधरा टाइग्रिस यानी बाग, पैंधरा लियो यानी शेर क्या आप जानते हैं, पक्षियों के अध्यान से संबंदित जीव विज्ञान की शाखा पक्षी विज्ञान है शुत्र मुर्ग, पैंग्वेन, एमू और कीवी ना उड़ सकने वाले पक्षी हैं सबसे बढ़ी पक्षी शुत्र मुर्ग है, जिसका अंड़ा भी सबसे बढ़ा होता है आसमतापी बाहयोश मी भी कहलाते हैं प्रानी जिनमें शरीर का तापान नियत रखने के लिए सन्न्हित तापिस्थापी होता है समतापी कहलाते हैं मच्छल लार्वा का उन्बूलंग करने वाली मच्छली गेंबूसिया है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं। हैमी का डेटा क्रमी की समान समंदरी जीवों का एक छोटा समो है जिनका संगठन अंगतंद रिस्तरका होता है। इनका शरीर, बेलनाकार तथा शुन्ड, कॉलर एवं वक्ष में विभाजित होता है। संग का डेटा में वे प्राणी शामिल होते हैं जिनमें जीवन के अंध तक या प्रारंबिक भ्रूनिय जीवन के दौरान प्रिस्ट रच्चु बनी रहती है। कशिरू की प्राणियों में प्रिस्टिय नलिकाकार, तंत्रिकारच्चु, करोटी, अधरमें सिध हिर्दय और आहरनाल युक्त देह कोहा पाई जाती है। कुछ कशिरुक्यों में जबड़े नहीं होते हैं, जैसे अनेथा, जबकि अधिकांश में जबड़े पाई जाते हैं, यानी नेधोस टोमेटा। वर्ग, एमफीबिया, सरीशरिप, एवीज और इस्थन्धारी में दो जोड़ी पाथ पाई जाते हैं, और इस प्रकार इनको टेट्रापूढा समों में रखा गया है। उभेचर, इस्थल तथा जल दोनों में रह सकते हैं। उभेचर हिर्दय तीन प्रकोष्ट का मध्धि व्रकक, व्रिक, बाहे कंकाल अनुपस्तित होता है। इनमें RBC सबसे बड़ी होती है, तथा इस पर मोटे शल्क पाय जाते हैं। शुश्क एवं श्रंगित तवचा सरीशरिप की विशेष्टा है। सप्र में पाद अनुपस्तित होते हैं, मचली, उभेचर और सरीशरिप असमतापी याने ठंडे रुधिरवाले होते हैं। सरीशरिप असमतापी होते हैं, जिसका अर्थ है कि उनमें शरीर का तापान, नियंतरित करने की प्रणाली नहीं होती है। एवीज समतापी प्राणी हैं, जिनके शरीर पर पिच्च होते हैं और उड़ने के लिए अग्रपात पंखों में रुपांतरित हो जाते हैं। पक्षियों में चार प्रकोष्ट वाला हिर्दे पाय जाता है। स्तन ग्रंथियां रुपांतरित सुएद ग्रंथिया हैं, स्तन ग्रंथियों में बिन्ना या बाहिकन पाय जाता है। झाल कर जाते हमाई बिन्ना ये, हाई यें हो